So hello friend, welcome to my YouTube channel. तो कैसा आप सब? तो फ्रेंड, अगर आप किसी भी ऑटोमोबाइल सेक्टर से हो या फिर अगर आप डिप्लोमा या इंजीनियरिंग कर रहे हो, चाहे वो ऑटोमोबाइल में हो या फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग में हो, तो फ्रेंड बहुत से टाइम आपको clutch के बारे में डेफिनेटली पूछा जाता है और आप सभी को clutch के बारे में जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो फ्रेंड आज के इस Video में सारा प्रैक्टिकली आपको Clutch Plate के बारे में सारी इंफॉर्मेशन देने वाला हूँ। प्रैक्टिकली एक एक पार्ट आपको मैं बताऊंगा, एक एक कंपोनेंट बताऊंगा, आखिर किस कंपोनेंट को क्या कहा जाता है और उसका वर्क क्या होता है, इसके बारे में डिटेल इंफॉर्मेशन देने वाला हूँ। तो फ्रेंड रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो बिल्कुल एंड तक जरूर देखना, जिससे आपको एक एक इंफॉर्मेशन अच्छे से मिल सके। सो मैं ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट अमान। बिना टाइम वेस्ट करके आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो के स्टार्टिंग में मैं आपको बता दूं कि यहाँ जो मैं एग्जांपल आपको देने वाला हूँ, जो प्रैक्टिकल बताने वाला हूँ, वो जो आपकी कार की Clutch Plate होती है उसके ऊपर आपको सारा डेमोन्स्ट्रेशन मैं देने वाला हूँ। तो ये चीज़ आपको याद रखना है कि ये जो है ये single plate clutch है। अगर मैं बाइक के केस में बात करूँ तो वहाँ अलग clutch आते हैं, वहाँ मल्टीप्लेट क्लचेस आपको देखने को मिलते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आपकी कोई मोपेड है तो वहाँ आपको सेंट्रीफ्यूगल clutch देखने को मिलता है। चाहे आपकी कार छोटी हो बड़ी हो, यही clutch single plate clutch आपके व्हीकल के अंदर यूज होता है। अब बात कर लेता हूँ इसके components के बारे में। तो सबसे पहले ये आप आउटर मटेरियल जो देख रहे हो, ये जो आपको दिख रहा है, जो कि मैं आपको एरो से और आपको सर्कल से जो समझा रहा हूं, तो इसे कहा जाता है Clutch Liner. अब ये जितना भी आप रोटेटिंग पार्ट देख रहे हो, जो आउटर सरफेस देख रहे हो, इसे कहा जाता है Clutch Liner. अब Clutch Liner का काम क्या होता है सबसे पहले ये बता देता हूं। तो फ्रेंड ये जो मटेरियल होता है ये एक फ्रिक्शन मटेरियल होता है। तो फ्रेंड ये तो आपको पता होगा कि Clutch Plate जो होती है वो आपकी प्रेशर प्लेट और साथ साथ फ्लाई व्हील के कांटेक्ट में होती है। ये जो मटेरियल होता है ये फ्रिक्शन मटेरियल होता है जो कि एक फ्रिक्शन सरफेस बनाता है, मीन्स एक ग्रिप बनाता है आपके फ्लाई व्हील और साथ साथ प्रेशर प्लेट के बीच में। तो ये एक फ्रिक्शन मटेरियल दिया जाता है जिससे बहुत कम स्लिपेज होता है। साथ साथ जो प्रेशर प्लेट होता है जब वो Clutch Plate के कांटेक्ट में आता है तो वो एक बॉन्ड बना लेता है, एक फ्रिक्शन बना लेता है और वो स्लिपेज बहुत ज़्यादा कम हो जाता है और स्लिप नहीं होता है। इसलिए ये फ्रिक्शन मटेरियल दिया जाता है जिससे प्रेशर प्लेट और Clutch Plate के बीच में काफ़ी अच्छा बॉन्ड बना सके और स्लिपेज बहुत ज़्यादा कम हो, इसलिए ये मटेरियल दिया जाता है। इसके अलावा इसके साथ ही साथ एक और एक आप ये लगा हुआ देख रहे हो मटेरियल, इसे कहा जाता है Rivets. ये भी एक फ्रिक्शन मटेरियल ही है। अगर आपकी जो व्हीकल है अगर इसका बहुत ज़्यादा अगर Clutch Plate खराब हो जाती है, इस अगर Clutch Plate के फ्रिक्शन मटेरियल के साथ साथ Rivets भी अगर घस जाते हैं तो आप समझ जाओ आपकी Clutch Plate में जो है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गई है और काफ़ी ज़्यादा उसका जो मटेरियल है वो रिमूव हो गया है। तो ये भी एक फ्रिक्शन मटेरियल ही दिया जाता है बेटर ग्रिप और बेटर फ्रिक्शन बनाने के लिए। इसके अलावा ये जो आप सेंटर में लाइन देख रहे हो, लाइक जो फ्रिक्शन मटेरियल के बाजू में आप देख रहे हो, इसे कुशन स्प्रिंग कहा जाता है। अब कोई भी एक्सटर्नल फोर्सेस या फिर इंपैक्ट जब आता है तो ये कुशन स्प्रिंग जो होते हैं, लाइक आपको ये तो पता है जब Clutch Plate जो होती है वो इंपैक्ट करते हैं, मीन्स एक दूसरे को टच करते हैं, डिसएंगेज भी होते हैं, इंगेज भी होते हैं। तो ऐसे में ये जो फोर्सेस लग रही है आप देख रहे हो दोनों के बीच में, तो ये कुशन का काम करते हैं, मीन्स जो इंपैक्ट है उसे एब्जॉर्ब करते हैं। साथ साथ सेंटर में जो आप ये देख रहे हो इसे स्टील हब कहा जाता है। अब ये हब एक रोटेटिंग पार्ट है, आप ये समझ लीजिए, उसके ऊपर सारे जो आपके स्प्रिंग्स हो गए हैं, कुशन स्प्रिंग हो गया, साथ ही साथ Rivets हो गए, फ्रिक्शन मटेरियल जो हो गया जिसे हम Clutch Liner भी कहते हैं, वो सारी चीज़ें इसके ऊपर माउंट रहती है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप जो सेंटर में अभी देख रहे हो, मीन्स जो सेंटर में आपको एक दिख रहा है, जो एक कट्स जैसे दिख रहे हैं, इसे इंटरनल स्प्लाइंस कहा जाता है। अब ये इंटरनल स्प्लाइंस होते क्या है फ्रेंड, जैसे कि देख सकते हो एक इंटरनली आपको लाइक कह सकते हो बेरिंग टाइप कुछ दिख रहा है या फिर एक स्लॉट दिख रहा है। आम भाषा में तो इसे खांचे बोला जाता है, लेकिन जनरली जिसे टेक्निकल वर्ड है इसे स्प्लाइंस कहा जाता है। और ये आपको अंदर में दिख रहा है, मीन्स जो होल है उसके अंदर में दिख रहा है, तो इसे इंटरनल स्प्लाइंस कहा जाता है। अब ये किस काम आता है फ्रेंड, जैसे कि आपको पता है कि Clutch Plate जो है वो रोटेटिंग पार्ट है और आपका जो प्रेशर प्लेट है वो भी एक रोटेटिंग पार्ट है। तो अब ये जो इंटरनल स्प्लाइन होता है वो डायरेक्टली कनेक्टेड होता है आपके गियर बॉक्स से, और जो गियर बॉक्स की शाफ्ट होती है उस पर आपको एक्सटर्नल स्प्लाइंस दिए जाते हैं। इसमें तो आपको इंटरनल स्प्लाइन दिया जा रहा है और उस पर एक्सटर्नल स्प्लाइन दिए जाते हैं। जब दोनों को आप अटैच करते हो इंटरनल और एक्सटर्नल स्प्लाइंस को, तो काफी बढ़िया तरीके से वो अपना बॉन्ड बना लेते हैं, फिक्स हो जाते हैं। मीन्स जो भी पावर ट्रांसमिशन है वो इंजन से गियर बॉक्स इजीली पास हो जाता है, इसलिए इंटरनल और एक्सटर्नल स्प्लाइन बनाए जाते हैं। इसके बाद यहाँ जो आप ये देख रहे हो 1 2 3 4 जो स्प्रिंग्स आपको दिख रहे हैं, जनरली इसे कहा जाता है Radial Spring. अब ये Radial Spring फ्रेंड, जैसे कि मैंने आपको बताया कुशन स्प्रिंग जो होते हैं वो भी शॉक एब्जॉर्ब करते हैं, Radial Spring भी जो है वो भी शॉक एब्जॉर्ब करते हैं। कौन से जो रेडियल शॉक्स होते हैं, मीन्स जो भी इंपैक्ट या हो सकता है Clutch Plate के ऊपर काफी अनइवन शॉक्स आए, वो सारे जितने भी शॉक्स है मीन्स जितने भी इंपैक्ट है उसे ये Radial Spring एब्जॉर्ब करता है और उसे काफी अच्छे तरीके से रोकता है। तो ये Radial Spring का काम होता है। तो फ्रेंड यही कुछ चीज़ें होती है जो कि Clutch Plate पे दी जाती है और ये सारे components के मैंने नाम आपको बता दिया। अगर फिर भी अगर कोई आपके डाउट रह जाते हैं या फिर अगर आपको फ्लाईव्हील के ऊपर या फिर प्रेशर प्लेट के ऊपर कोई और डिटेल वीडियो चाहिए तो वो भी मैं जल्द से जल्द अपलोड कर दूंगा, आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। तो अगर आपके कोई भी डाउट रह जाते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कोई भी अदर, तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं जल्द से जल्द आपको रिप्लाई देता हूँ। सो फ्रेंड आज के लिए इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।